अब अपने जो इस पार्ट के अंदर इस जो भी अपन ने अभी तक पढ़ा का क्या है, अपने इम्प्लाई करके देखेंगे कि जो अपन ने पढ़ा क्या वो सही तरीके से वर्क करता है या हमें समझ आया हुआ है। उसके लिए अपने कुछ एग्जाम्पल्स पे जाते हैं अभी, ठीक है। तो पहला एग्जाम्पल देखिएगा कि एक समबाहु त्रिभुज एबीसी की भुजाओं B C C A A B के अनुदिश, ठीक है, बी सी सी ए और ए बी ये तीन भुजाएं इसने दे रखी है कि बी सी सी ए और ए बी के अनुदिश तेरह, दस और पांच की ग्राहक भार के बल तीन भुजाओं भुजाओं के अनुदिश जो है लग रहे हैं। तो परिणामी का परिमाण एवं दिशा ज्ञात कीजिए। आपको रिजल्टेंट का मान निकालना है और डायरेक्शन आपको फाइंड आउट करनी है। चलिए चलते हैं, सॉल्व करते हैं। सबसे पहले अपने क्या दे रखा है, तीन भुजाएं अपन ने बना ली, ए बी, बी सी और सी ए। डायरेक्शन ध्यान से रखिएगा। देखिए STATICS के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपने जो डायग्राम जो आपने बनाया है वो आपका क्या हो, बिल्कुल सही हो, उसके बाद कहीं कोई दिक्कत जो है नहीं आती है। तो अपने सबसे पहले क्या है, यहाँ पे देखेंगे डायरेक्शन देखें इसकी, एक अपने ट्रायंगल बनाया है ए बी, बी सी और सी ए। ए बी के अनुदिश पांच इकाई का बल है, बी सी के अनुदिश तेरह का और सी के सी ए के अनुदिश हमारे पास क्या है, दस इकाई का फोर्स है। वही चीज अपने को यहाँ पे लिखनी है कि माना ए आपका कोई मूल बिंदु है तथा ए एक्स तथा ए वाई हमारे पास क्या है, एक्स अक्ष तथा वाई अक्ष है, ठीक है, एक्स अक्ष और वाई अक्ष है। यदि एक्स तथा वाई अक्ष की दिशा में परिणामी बल के वियोजित भाग क्रम से आर एक्स तथा आर वाई हो, ये तो अभी अपन ने पढ़ा ही है कि इस डायरेक्शन के अंदर इसका क्या है, आर एक्स है, ठीक है, परिणामी बल का, और इधर क्या है, आर वाई है। तो आर एक्स का मान निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, आर एक्स का मान निकालने के लिए यहाँ पे जितने भी बल आपके पास कार्य कर रहे हैं, जितने भी बल आपके पास हैं, उन सभी के वियोजित भाग चाहिए आपको, रिजॉल्विंग पार्ट चाहिए आपको, किस डायरेक्शन के अंदर, एक्स अक्ष की डायरेक्शन के अंदर रिजॉल्विंग पार्ट चाहिए आपको। तो सबसे पहले इन सभी बलों के एक्स अक्ष की डायरेक्शन में रिजॉल्विंग पार्ट निकालेंगे। रिजॉल्विंग पार्ट कि आपके पास जो एंगल है यहाँ पे, जो डायरेक्शन है, ठीक है, इस डायरेक्शन के साथ आपको क्या है, इधर लेकर के आना रिजॉल्विंग पार्ट निकालने के लिए, ठीक है, इन सबको फिर देखेंगे इनकी डायरेक्शन अगर इसके विपरीत है तो नेगेटिव हो जाएगा। कोस लिखना है आपको, ठीक है, आपको सिर्फ कोस पे ध्यान रखना है कि ये कितना एंगल है, ये कितना एंगल है इस डायरेक्शन में लाने के लिए, सेम डायरेक्शन में लाने के लिए आप जिस डायरेक्शन में इसका कंपोनेंट रिजॉल्विंग पार्ट आप फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, इसका को इस जब फाइव का फाइव का आप क्या है <clears throat> वन निकालेंगे, एक्स वन मतलब एक्स अक्ष की दिशा में, तो वो क्या हो जाएगा फाइव कॉस जीरो, ठीक है। अब यदि आप क्या करेंगे, इसका वाई वन निकालेंगे इस डायरेक्शन के अंदर, आप इस तरह से इसको लेके जाएंगे तो इसका वाई वन जो है वो क्या हो जाएगा आपका फाइव कॉस नाइन्टी, समझ रहे हैं ना आप, ठीक है। ये हो गए किसके लिए, फाइव के लिए। ऐसे ही जब आप थर्टीन के लिए निकालेंगे, थर्टीन के लिए जब आप एक्स वन निकालेंगे तो इस डायरेक्शन में इसको लेकर के आएंगे तो ये एंगल कितना है। अब चूंकि ये जो आपके पास ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल जो है वो क्या है, समबाहु त्रिभुज है, ये ध्यान रखिए आप। समबाहु मतलब ये जो एंगल है वो कितने कितने डिग्री के हैं, ये एंगल है आपका 60 डिग्री का, ये एंगल भी आपका 60 डिग्री का, ये एंगल भी आपका 60 डिग्री का, तो यहाँ एंगल कितना हो गया, 120 हो गया, ठीक है, ये एंगल आपका 120 हो गया। अब इसका x1 जो आएगा इस एक्स तो क्या आएगा, कॉस 120 डिग्री। और y1 जो आएगा, आपको क्या करना है, यहां लाना ना, इस डायरेक्शन में लेकर के आना है, वाई एक्स की दिशा के अंदर यहां लाना है, ये इसका y1 होगा। तो यहां जो एंगल है वो कितना है, 30 है, तो y1 क्या हो जाएगा, cos 30। मे भी आपको क्लियर हो गया होगा अच्छे से कि किस तरह से आपको इनके रिजॉल्विंग पार्ट आपको इनके डायरेक्शन में लेकर के जाना है, ठीक है। डायरेक्शन में आप लेकर के जाइए और डायरेक्शन में लाने के लिए आपको क्या है, कितना एंगल चल रहा है, कितना एंगल आप उस मूवमेंट करवा रहे हैं, उसका कोस आप लिख देंगे। ऐसे आप क्या करेंगे, जब आप इसके लिए लेकर के जाएंगे तो आप क्या है, ये 60 डिग्री पे लेके आएंगे, लेकिन नेगेटिव होगा क्योंकि एक्स एक्सिस बिल्कुल क्या हो गया, विपरीत डायरेक्शन में चले गए। इसकी डायरेक्शन क्या है, इस तरफ है, इसकी डायरेक्शन क्या है, ये इस तरफ होगी विपरीत डायरेक्शन में, तो नेगेटिव साइन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नेगेटिव साइन उसका आ जाएगा। ऐसे ही आप जब इस एक्स की दिशा में लेकर के आएंगे तो एंगल तो आप 30 चलेंगे, ठीक है, कोस 30, लेकिन डायरेक्शन वाई एक्स की तो इधर है ना, हमारे अभी वाई एक्स की डायरेक्शन इधर बना रखी है, लेकिन इसकी डायरेक्शन क्या होगा, इस तरफ होगा, तो वहां पे नेगेटिव साइन आ जाएगा। क्लियर, ठीक है। तो इस तरह से अपने क्या है, इनके x one, y one, x two, y two, ठीक है, ये एक्स टू वाई टू मान लेते हैं दूसरे फोर्स के लिए, इसके लिए जो आएंगे उनको एक्स थ्री वाई थ्री मान लेते हैं। आर एक्स क्या हो जाएगा, x one plus x two plus x three, R Y क्या हो जाएगा, y one plus y two plus y three, ठीक है। तो यही निकाल रखे हैं। आर एक्स क्या है, देखिए एक्स वन क्या है, फाइव कोस जीरो, मैंने अभी बताया था, इसका कितना है थर्टी कोस एक सौ बीस डिग्री, ठीक है। इसका टेन कोस दो सौ चालीस लिख दिया, इसको देखिए आपने दो सौ चालीस कैसे लिखा है, आप कह रहे सर आपने माइनस लगवाया था, दो सौ चालीस कैसे, विपरीत डायरेक्शन में है ना, आप क्या कीजिए इसको थर्टी लिख दीजिए बोले, लेकिन डायरेक्शन इसकी नेगेटिव कर दीजिए क्योंकि इसके विपरीत है, ठीक है। अब आप इसको लेकर के सेम डायरेक्शन में आप लेकर के आ जाएंगे, तो सेम डायरेक्शन में लाने के लिए आपको क्या है, इस डायरेक्शन में लाने के लिए आपको इधर से आएंगे आप, ठीक है, इस तरफ से ले आइए भले, आप लाएंगे तो सेम इधर लाने के लिए आप सिक्सटी ये चल लिए, ठीक है, सिक्सटी ये हो गया आपका, सिक्सटी के बाद नाइन्टी और नाइन्टी के बाद नाइन्टी, ठीक है, तो नाइन्टी और नाइन्टी एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी और साठ कितना हो गया, सेम डायरेक्शन में लाने के लिए, यानी इसको घुमा करके इसकी डायरेक्शन ऐसे करने के लिए सेम आपको कितना चलना पड़ेगा, सिक्सटी, फिर आपको नाइन्टी, ठीक है, इस तरह से, या इधर से आप लाएंगे तो ये आपका थर्टी, ठीक है, फिर आप इधर लाएंगे, ठीक है, फिर आप इधर लेकर के आएंगे इसको, इस तरह से सेम डायरेक्शन में लाने के लिए हमें कितना दो सौ चालीस चलना पड़ेगा, ठीक है। तो आप क्या करें, सिंपली इसको क्या करें, इस तरह से आप इस तरफ मूवमेंट करवाएं, यहाँ ले आएं, ये थर्टी डिग्री है आपका, और चूंकि इसकी डायरेक्शन अब बिल्कुल इसके विपरीत हो गई है, इसलिए आप इसको क्या कर दें, माइनस कर दें, ठीक है, माइनस साइन कर दें, सेम ही आता है आपका मान, <clears throat> ठीक है। कोस थर्टी क्या होता है, वन बाई टू होता है, मैंने कहा था नेगेटिव साइन कर दो, ठीक है, इतना जरूर कोस दो सौ चालीस लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये तो सेम मैंने बताया, ठीक है, कि पूरा एंगल कितना होगा, क्योंकि इनके अकॉर्डिंग चलें तो फिर पूरा एंगल, इनके अकॉर्डिंग चलें तो कि सर सेम डायरेक्शन में लाने के लिए तो पूरा एंगल, अदरवाइज आप क्या करें यहाँ पे कोस थर्टी कर दें, साइन क्या कर दें, नेगेटिव कर दें, वो भी चलेगा। तो ये इनका क्या हो गया, आर एक्स आ गया जी, ये आ गया जी आर एक्स। ऐसे ही आप आर वाई निकालेंगे, ये भी मैंने बताया था, वाई एक्स की डायरेक्शन के अंदर <clears throat> ठीक है, ये आप साइन पे मत जाएं, ठीक है, साइन के साथ मत जाएं, आप क्या है कोस में ही रखें, एक ही चीज़ में रखें। ये तो क्या सेम तरीके से आपको बताया गया है कि किस तरह से वो सामने जो होता है वो साइन पे चला जाता है फिर, ठीक है, साइन जीरो, ठीक है, क्योंकि उस डायरेक्शन में निकालना है ना, तो एंगल तो वही रखना है जो एक्स एक्स के साथ बनाता है, उसका मान क्या करना है, साइन कर देना है, ठीक है। यानी इनका क्या है, एंगल तो वही रखो जो आपका एक्स एक्स के साथ बन रहा है, ठीक है, क्योंकि बिल्कुल क्या है इसकी 90 डिग्री पे रिजॉल्विंग पार्ट है ना, ये इसके बिल्कुल 90 डिग्री पे रिजॉल्विंग पार्ट है, तो ये इजी ये भी रहता है, ये भी रहता है कि आप एंगल अगर आप सेम रखना चाहते हैं तो आप इनका क्या कर दो, साइन कर दो, ठीक है। आर वाई डायरेक्शन के अंदर यदि आप इनके एंगल सेम रखना चाहते हैं तो रिजॉल्विंग पार्ट इनके क्या कर दो, साइन कर दो कोस की जगह, या फिर अगर आपको कोस ही रखने हैं तो फिर एंगल अलग हो जाएंगे। अलग कैसे हो जाएंगे देखिएगा कि जब आप इसको इस डायरेक्शन में लेके जाओगे तो कोस नाइन्टी, कोस नाइन्टी क्या होता है, जीरो होता है। या फिर सेम एंगल यदि आपको रखना है तो यहाँ पे क्या कर दो, साइन कर दो। क्लियर? हाँ जी, दो तरीके हैं आपके पास। एंगल यदि आप सेम रखना चाहते हैं साइन कर दो, ये तरीका भी ठीक है। अगर आप कोस का रखना चाहते हैं तो आप देखो कोस लाना है तो फिर एंगल कितना बने, ठीक है, उस डायरेक्शन में लाने के लिए आपको कितना एंगल मूवमेंट करना पड़ेगा। अदरवाइज आप क्या करो, सीधा साइन का मान। तो ये आर एक्स आ गया, आर वाई आ गया, आर एक्स आपके पास आ गया और यहाँ से आपको क्या मिल गया, आर वाई आपको प्राप्त हो गया। आर एक्स और आर वाई आ गया तो रिजल्टेंट निकालने में क्या हर्ज है, आर बराबर R X square plus R Y square का रूट, ये वैल्यू आ गया, ये वैल्यू आ गया, बस सेवन यूनिट हो गया। डायरेक्शन यदि आपको निकालनी है, टेन थीटा क्या होता है, R Y upon R X होता है, ठीक है, R Y upon R X tan theta का value R Y upon R X, यानी थीटा का मान हमारे पास क्या आ गया, this is your answer. Clear, समझ आया कि भाई? ठीक है, चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं। एग्जाम्पल नंबर दो, पाँच एक एक माइनस तीन, चार फोर्स हैं आपके, समानुपाती परिमाणों के बल किसी वर्ग, कोई आपके पास वर्ग दिया गया है ए बी सी डी की भुजाओं के क्रम से A B, B C, C D और डी ए के अनुदिश क्रियाशील है। दिखाइए कि निकाय केवल एक बल के तुल्य है और इसका परिमाण, दिशा और क्रिया रेखा भी ज्ञात कीजिए। ठीक है, पहले तो आपको वो आर निकालना है, फिर आपकी इसकी क्रिया रेखा की परिणामी की दिशा आपको, डायरेक्शन आपको फाइंड आउट करनी है, और उसके बाद क्रिया रेखा का समीकरण भी निकालना। थोड़ा मैं पिछले वाले से फटाफट बताऊंगा आपको। ठीक है, ये अपने क्या है, इसकी <clears throat> जो परिणामी बल की जो रेखा है वो अपने ये मान लेते हैं कि ये आपके परिणामी बल की क्या है, लाइन है, इस तरह से। ठीक है, परिणामी बल की लाइन अपन ने इस तरह से क्या है यहाँ पे शो कर रखी है। एक मिनट का टाइम दीजिएगा आप। हाँ जी, चलिए स्टार्ट करते फिर से। तो ये क्रिया रेखा की अपने मान लेते हैं, ठीक है, कि यहाँ पे क्या है, इसकी क्रिया रेखा है इस तरह से, और ये अलग अलग बल डायरेक्शन के अंदर देखिए अलग अलग बल शो करने हैं आपको। ठीक है, एक को आपको एक्स अक्ष दिखा दीजिए, ठीक है, जैसे इसमें एक्स अक्ष दिखा दिया, इसको अपन ने वाई अक्ष दिखा दीजिए। ये अलग अलग जो रिजल्ट के जो परिमाण के यहाँ पे आपको फोर्स दिखाई दे रहे हैं, ये पाँच हो गया, एक हो गया, एक हो गया, माइनस तीन हो गया, इस तरह से ये सारे आपको शो हो रहे हैं। अब आपको क्या करना है, आर एक्स आर वाई निकालना है ना, तो इन सब के कंपोनेंट निकाल लीजिए। फाइव कोस जीरो वन कोस नाइन्टी ये इसकी विपरीत डायरेक्शन में है, ठीक है, one cos zero negative sign कर देना इसके साथ, ठीक है, one cos zero negative sign कर देना। ये क्या है आपका, इसको लाएंगे अपने इस डायरेक्शन के अंदर 90 चलेगा, लेकिन डायरेक्शन इधर हो जाएगी इसकी, तो क्या हो जाएगा एक्स एक्स की बिल्कुल विपरीत, एक्स एक्स की डायरेक्शन अभी ये है, ये है, तो इसके बिल्कुल विपरीत जाएगा 90 पे, तो माइनस थ्री कोस नाइन्टी और माइनस साइन कर दीजिए, या फिर वो पूरे एंगल आप 270 और वैसे घुमा करके अभी किया हुआ सेम उसी तरीके से है। फाइव कोस जीरो, ठीक है, फाइव कोस जीरो वन का वन कोस नाइन्टी, ठीक है, five cos zero one cos ninety, यानी कितना एंगल बना रहा है इसके साथ, वन कोस नाइन्टी, ठीक है, वन कोस एक सौ अस्सी, ये विपरीत डायरेक्शन में है तो वन कोस एक सौ अस्सी, ये कितना बना रहा है, दो सौ सत्तर बना रहा है, क्योंकि इसकी डायरेक्शन ये है, इसकी डायरेक्शन ये है, इसके साथ कितना एंगल बना रहा है ये, ये बना रहा है, क्योंकि पॉजिटिव डायरेक्शन में एंगल नापते हैं अपने, ये कितना बना रहा है, दो सौ सत्तर बना रहा है, माइनस तीन इसके साथ कितना एंगल बना रहा है, दो सौ सत्तर बना रहा है। तो ये तरीका भी अप्लाई करें आप, कोई दिक्कत नहीं है। फाइव कोस जीरो ये कितना एंगल बना रहा है पॉजिटिव डायरेक्शन के साथ, नाइन्टी का बना रहा है, ये पॉजिटिव डायरेक्शन के साथ बिल्कुल इसके विपरीत जा रहा है, बिल्कुल विपरीत जा रहा है, इसलिए ये बना रहा है आपका एक सौ अस्सी का, और ये लास्ट वाला इस डायरेक्शन में जा रहा है तो ये बना रहा है आपका, इसकी क्रिया रेखा ये है, ये बना रहा है दो सौ सत्तर डिग्री का, ठीक है। इन सबके मान आपको निकालने हैं, वैल्यू आ जाएगी इसकी फोर। अब आपको क्या है, आर वाई का मान निकालना है, एंगल सेम रखिए, साइन कर दीजिए, एंगल सेम रखिए, कोस की जगह क्या कर दीजिए, साइन कर दीजिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका आर एक्स और आर वाई। तो बिंदु ए के सापेक्ष अब आपको मोमेंट निकालना है, आघूर्ण यदि आपको ज्ञात करना है बिंदु ए के सापेक्ष, तो अपने क्या करेंगे, बिंदु ए के सापेक्ष, अब इस ये जो बल है आपका फाइव जो यूनिट बल जो है उसकी देखो डायरेक्शन यही तो है ना, तो बिंदु ए, ए क्या है, इसकी क्रिया रेखा के ऊपर ही है, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या होगी, जीरो होगी, तो फाइव इंटू जीरो, ठीक है। वन का ए बी, वन की डिस्टेंस कितनी है, ए बी, वन इंटू क्या आएगा, ए बी आएगा, वन इंटू कितना आएगा, ए बी आएगा, ठीक है। दूसरा जो फोर्स है वन, इसकी डिस्टेंस क्या है जी, इसकी क्रिया रेखा की डिस्टेंस है जी ए डी, ठीक है। और ये, ये वापस इसकी क्रिया रेखा पे ही आ गया ए, माइनस तीन वाली जो क्रिया रेखा इस पे ही वापस पॉइंट आ गया, तो इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस इससे कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो ये इसकी भुजा यदि अपने ये जो हमारे पास ये जो अपने एक स्क्वायर जो लिया है, अगर इसकी भुजा की लंबाई यदि अपने ए ले लें, यानी भुजा की लंबाई यदि ए ले लें, तो ए बी ए होगा, ए डी भी ए होगा, यानी one into A and one into A, two A, जहां ए हमारे पास क्या है, साइड ऑफ स्क्वायर है। तो इस तरह से अपने क्या है, ये अपने जी का मान भी फाइंड आउट कर लिया। आर एक्स आर वाई हमारे पास आ गए, आर एक्स आर वाई से अपने आर का मान निकाल लिया जी। और अब अपने क्या है, यदि परिणामी आर ए एक्स के साथ थीटा कोण बनाता है तो डायरेक्शन जो है वो टेन थीटा बराबर R Y upon R X हो जाएगी आपके पास, थीटा बराबर forty five degree. Line of action, क्रिया रेखा का समीकरण क्या होता है, आर एक्स, वो अभी अपने थोड़ी देर पहले में बताया था, ध्यान रखिएगा क्या होता है, X R Y minus Y R X is equal to G. G का मान क्या है, टू ए आया, एक्स क्या है, ठीक है, X small X small R Y जो है हमारे पास क्या है, वेरिएबल्स हैं, आर वाई आर एक्स का मान रख दीजिए, ये हमारे पास क्रिया रेखा का समीकरण आ गया, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ अपने, चलिए।
इस तरह से ये क्रिया रेखा का, जो कि परिणामी बल की क्रिया रेखा का क्या है, समीकरण है। यह क्रिया रेखा मूल बिंदु ए से क्या है, दूरी निकालनी है अपने को। मूल बिंदु ए से कितनी दूरी पे है, तो जी अपॉन आर आता है दूरी का सूत्र से अपने मूल बिंदु से। यहाँ पे मूल बिंदु अपने ए माना है तो मूल बिंदु से दूरी थोड़ी देर पहले ही अपन ने फॉर्मूला ड्राइव किया है, ठीक है। तो टू ए अपॉन क्या हो जाएगा, फोर रूट टू, ठीक है। तो इस तरह से अपने ये मूल बिंदु से उसकी क्या आ जाएगी, दूरी आ जाएगी। इज दैट क्लियर? बहुत अच्छे से आपको समझ आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे एग्जाम्पल नंबर तीन के ऊपर कि A B C D E F एक समषटभुज है, ठीक है। बिंदु ओ को आपको केंद्र मान लेना है और ये एक दो तीन चार पाँच छह परिणाम के बल क्रम से ये भुजाएं जो दी गई है ना, A B C B C D E D E F A F, इसी के अनुदिश आपको बनाना है। डायग्राम आपको इसी के अनुदिश आपको ड्रॉ करना है। तो कि निकाय का ओ पर एक बल और एक बल युग्म में समान ए बी, और ये बताना है आपको, समानयन कीजिए, यानी वही आपको R X R Y R निकालना है, ठीक है। और दिखाइए कि ए बी पर वह बिंदु भी ज्ञात कीजिए, यानी ए बी आपके कोई जो लाइन है उस पर आपको बिंदु जिसमें एकल परिणामी गुजरता है, ठीक है, जहां से आपका जो रिजल्टेंट की एक्शन लाइन गुजरती है, कहां से ए बी से आपको गुजारते हुए इस तरह से कि मान लेना है कि ए बी पे किसी बिंदु से क्या है आपकी एक्शन लाइन फाइंड आउट होती है, और आपको बिंदु ओ से ए बी पे वो डिस्टेंस फाइंड आउट करनी है, मूल बिंदु से क्या है ए बी पे उस बिंदु की दूरी आपको निकालनी है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अब आगे। आपको डायग्राम इसी तरीके से बना है, A B C B C D E D E F A F, ठीक है। डायरेक्शन यही रखनी है। जो आप उसमें भुजाएं शो करेंगे ना समषटभुज के अंदर, आप जो उसकी साइड्स जो बनाएंगे उनके लिए आपको क्या है, यही चीज आपको शो करनी है, किस प्रकार से आपको यही दिखाना है, A B C B C D E D E F A F, इसके अनुदिश ही आपको बढ़ना है, ठीक है। चलिए ये बना लिया जी डायग्राम आप, <clears throat> ठीक है। ये हो गई जी हमारी एक्शन, इसको ए बी से गुजारना है ना, एक्शन लाइन को क्या करना है, ए बी से गुजारना है, ए बी पे बिंदु निकालना। वो पूछ रहा है कि ए बी पे बताइए कि बिंदु कहाँ पे है। देखिए सारी भुजाएं उसी तरीके से दर्शाई गई हैं, ए बी, ठीक है, ए बी से गुजारना है, क्लियर है। ए बी कहीं और बनाओ तो वो इस तरीके से A B B C C D, फिर ई एफ, वहां पे ई एफ लिखा हुआ है, ई एफ लिखा हुआ है तो डायरेक्शन ये, सॉरी ई डी लिखा हुआ है, ई डी लिखा हुआ है तो डायरेक्शन ये, ई एफ ऐसे, फिर आपका ए एफ लिखा हुआ है तो डायरेक्शन ये। इनकी डायरेक्शन के साथ आप छेड़खानी नहीं करेंगे, डायरेक्शन आपको क्या है सेम बनानी है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्जाम में आने लायक एग्जाम्पल है, बड़ा अच्छा, बड़ा ही सुंदर, एग्जाम में बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको दिखने वाला क्वेश्चन। क्लियर। तो इस तरह से अपने क्या है इसकी क्रिया रेखा, तो अपने क्या है अब उसको स्टार्ट करते हैं। माना ओ हमारा मूल बिंदु है तथा ओ एक्स तथा ओ वाई निर्देशी अक्ष, पुनः माना आर एक्स तथा आर वाई क्रम से एक्स तथा वाई अक्षों की दिशा में परिणामी बलों के वियोजित भाग हैं। परिणामी बलों के क्या हैं, ये वियोजित भाग हैं हमारे पास, ठीक है। अब R X is equal to one cos two forty, वही चीजें वापस की गई है, एंगल निकाला गया है, ये एक्स अक्ष की डायरेक्शन ले ली अपन ने, ठीक है, ये एक्स अक्ष बना दिया, ये बिंदु ओ ले लिया, ठीक है, बिंदु ओ ले लिया अपन ने, क्या है इसके मिड में जहां पे इसका बल केंद्र होता है। आप ये कहते हैं कि सर इस पे किसी बिंदु को भी मूल बिंदु लिया जा सकता था, ले सकते थे, फिर अपने वाई इस तरह से शो करना पड़ता, ठीक है। अब सभी एंगल के लिए कहीं भी किसी भी बिंदु को आप मूल बिंदु मान सकते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है कि यहीं लें अपने, बट ये समषटभुज के अंदर इस तरह से एक बड़ी अच्छी आकृति बन जाती है, एंगल निकालना बड़ा आसान हो जाता है। तो उस तरीके से ये क्या रहता है कि अपने यहाँ पे क्या है मूल बिंदु ले लेते हैं। आप इसके किसी बिंदु को भी मूल बिंदु मान सकते थे, ऐसा आप इसको भी मूल बिंदु मान सकते थे, फिर आपका वाई अक्ष ऐसे होता और आप इस तरह से इसको एक्स अक्ष मानते, कोई दिक्कत नहीं थी, बस फिर एंगल उसके अकॉर्डिंग निकालने होते। समझ रहे हैं बात आपको, ठीक है। तो यहाँ पे अपन ने क्या है मूल बिंदु इस पॉइंट को लिया है, इस तरह से दो अपन ने परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ की है, यहाँ पे अपन ने मूल बिंदु लिया है, ये एक्स अक्ष डायरेक्शन हो गई, ये वाई अक्ष की दिशा हो गई। अब ये चूंकि समषटभुज है तो प्रत्येक जो अंतःकोण है इसका इक्वल होगा और वो 120 डिग्री का होगा। उसके अकॉर्डिंग अपने क्या है इसको एंगल निकालने, आर एक्स का मान वन कोस दो सौ चालीस, ये राजी वन, ठीक है, इसका एक्स अक्ष की दिशा के साथ आपको एंगल निकालना, ठीक है। ये इसकी क्रिया रेखा है, आपको ये इसकी क्या है क्रिया रेखा, ठीक है, ये इसकी क्या है क्रिया रेखा है, इस डायरेक्शन में है ना, ये एक्स अक्ष के साथ देखिए कितना एंगल बनाता है, 60 ये रहा, ठीक है, पॉजिटिव डायरेक्शन के साथ जा रहा हूं मैं, ये एक्स अक्ष है पॉजिटिव डायरेक्शन के साथ, ये कितना हो गया 240 हो गया ना, वन कोस दो सौ चालीस, वन कोस टू फोर्टी, ठीक है, इसके साथ आते हैं, <clears throat> ये इसकी क्रिया रेखा है जी, ठीक है, इसकी क्रिया रेखा है, ये कितना आएगा देखिए 60, और ये एंगल कितना आया, ठीक है, ये आपका 60 और ये एंगल भी आपका क्या हो जाएगा फिर 60 हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये 60 है, यहाँ पे ये एंगल आपका 120 होगा, तो यहाँ पे ये 60, ये कितना हो गया 120, यानी आपको एक्शन लाइन की एक्स अक्ष की पॉजिटिव डायरेक्शन के साथ एंगल लिख देने हैं, ठीक है, 365, ये 650 डिग्री। अब 3 वाले का देखो इतना कैसे होगा, ठीक है, ये इसकी डायरेक्शन है, ठीक है, ये वाला, ठीक है, ये वाली आपको डायरेक्शन दिख। अब आप क्या करें कि ये जो एंगल जो है आपका, यहाँ से एंगल आपको नापवाया गया है कि ये इसकी एक्शन लाइन है, ठीक है, ये इसकी क्या है अपने एक्स अक्ष की दिशा है। अब 365 तो पूरा एंगल अपने पास यहाँ पे है, ठीक है, 365 वाला एंगल जो है हम जब हम अपने सॉरी 365 नहीं है ये, गलती से बोल दिया मैंने, 65 नहीं है, कोस जीरो, सॉरी माफ़ी चाहेंगे, 65 नहीं है, ये 3 का एंगल निकाल रहे हैं अपने, 365 नहीं, 3 कोस, ठीक है, कोस इसका एंगल अपने फाइंड आउट कर रहे हैं, तो सेम ही तो डायरेक्शन है ना एक्शन लाइन की, एक्शन लाइन की डायरेक्शन एक्स अक्ष की दिशा में है, तो क्या हो जाएगा 3 कोस जीरो, ऐसे ही 4 कोस 240, ये सारे एंगल आप फाइंड आउट कर लीजिएगा। ये इसकी एक्शन लाइन है जी, इसकी क्या है एक्शन लाइन है, डायरेक्शन ये है, ये एंगल निकालिए आप इसकी पॉजिटिव डायरेक्शन के साथ, इतना एंगल है ये, ठीक है, ये 240, फिर 120, ये 6 कोस 0, ये एंगल सारे फाइंड आउट कर लीजिए, इनके मान निकाल लीजिए, इनके मान निकालना आपको अच्छे से आता होगा, ये मान फाइंड आउट कर लीजिए, फिर आप आर वाई निकालेंगे।
आर वाई निकालें तो क्या करना है, जहां कोस है वहां क्या कर दो, साइन कर दो, एंगल सेम रखना है। जहां कोस है वहां साइन कर दो, एंगल क्या रखेंगे अपने, सेम रखेंगे। आर एक्स आ गया, आर वाई आ गया, दोनों के मान निकालिए। रिजल्टेंट बिंदु ओ के सापेक्ष आघूर्ण निकालना है। अब रहती है बिंदु ओ के सापेक्ष आघूर्ण निकालने की बात। यदि आपको सम षटभुज है, यदि आपके पास कोई भी आकृति ऐसी है जिसकी सभी साइड जो है वो इक्वल है, ठीक है, और डिस्टेंस आपको दी नहीं गई है प्रत्येक साइड की, तो वहां पे आप क्या कीजिएगा, डिस्टेंस मान लीजिएगा कि मान लीजिए कि प्रत्येक भुजा की लंबाई जो है वो क्या है, ए है। तो यहाँ पे अपने प्रत्येक भुजा की लंबाई यदि ए मान लें तो किसी बल की क्रिया रेखा की बिंदु ओ से दूरी, जो फिक्स पॉइंट है ना, उसी के सापेक्ष आघूर्ण निकालेंगे अपने। तो इसकी क्रिया रेखा की दूरी यहाँ से अपने कितनी हो जाएगी, ए हो जाएगी, ठीक है। ये सारी डिस्टेंस ए ए रहती है यहाँ से, ठीक है। ये डिस्टेंस जो है इनकी क्या रहेगी आपके, ए डिस्टेंस रहती है। समषटभुज का ये क्या है, नेचर रहता है इसका, ठीक है। इसकी प्रॉपर्टी है कि ये यदि आप इसकी भुजा की जो लंबाई के अकॉर्डिंग, यदि इनकी भुजा की लंबाई अपने प्रत्येक भुजा की लंबाई यदि अपने देखें, ठीक है, ये प्रत्येक भुजा की लंबाई के अकॉर्डिंग यदि अपने जाएं, लिखा होगा अपन ने पीछे, ये शो भी किया होगा, ठीक है, आर एक्स आर दिशा के अंदर या इसमें बताया होगा आपको। एक समषटभुज है, इसका केंद्र ओ है, इसलिए नहीं बताया तो आपको लेना है, ठीक है, कि किसी साइड की यदि लंबाई आपको नहीं दी गई है तो आपको वो साइड की लंबाई जो है वो लेनी है। ये जो बीच का पॉइंट है तो प्रत्येक की लंबाई जो है वो इक्वल होगी। अपने क्या है, ये लंबाई ए मान लेते हैं क्योंकि ये मिड पॉइंट है, तो समषटभुज के अंदर गुरुत्व के अंदर की प्रत्येक जो भुजा है उससे जो डिस्टेंस है वो सेम होती है, और सेम डिस्टेंस को अपन ने क्या मान लिया, ए मान लिया, ठीक है, हाँ जी। <clears throat> तो इसी साइड की लेंथ नहीं कह रहा कि ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो है जहां सेम माना जा सके, जहां अपने सेम माना जा सके वहां अपने क्या है सेम उसको बना लेंगे। जैसे वर्ग के अंदर अपने प्रत्येक साइड को सेम बना लिया था, क्योंकि वर्ग में तो क्या था अपन ने जो आ, मूल बिंदु फिक्स पॉइंट जो लिया था ना वो उसके ही किसी वर्टेक्स को लिया था। यहाँ अपने वर्टेक्स को ना लेकर के बीच का जो गुरुत्व केंद्र पे एक पॉइंट है उसको अपने मूल बिंदु माना है, ठीक है। तो यहाँ पे अपने क्या है वन का ए हो जाएगा, ठीक है। नेचर के अकॉर्डिंग साइन लगा रहे हैं अपने, वन का ए, देखिए कैसे वन के साथ पॉजिटिव कैसे आएगा, क्योंकि इसकी डायरेक्शन ये रहेगी, इसको घुमाने की एंटी क्लॉकवाइज रहेगी तो इसका पॉजिटिव डायरेक्शन आएगा, इसकी क्लॉकवाइज रहेगी तो नेगेटिव साइन आएगा, इसकी एंटी क्लॉकवाइज रहेगी, इसकी क्लॉकवाइज रहेगी, इसकी एंटी क्लॉकवाइज रहेगी, इसकी क्लॉकवाइज रहेगी। तो जो जो डायरेक्शन यहाँ पे आपको दिख रही है ना, उस डायरेक्शन के अकॉर्डिंग अपने क्या है जाना है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग अपने क्या है इनको साइन देने हैं, और वो जो साइन अपन ने दिए हैं फिर उनका मल्टीप्लाई करके वन इंटू ए हो गया, माइनस टू इंटू ए हो गया, प्लस थ्री इंटू ए हो गया, माइनस फोर इंटू ए हो गया, plus five into A, minus six into A, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ गया, इसका मोमेंटम आ गया, टोटल जो आघूर्ण है वो अपने को यहाँ पे क्या है प्राप्त हो गया। अब बढ़ते हैं अपने क्रिया रेखा का समीकरण, अपने रिजल्टेंट निकाल लिया, आर का मान आप निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आर का मान R X square plus R Y का स्क्वायर होगा, रिजल्टेंट अपने को फाइंड आउट हो जाएगा। परिणामी बल की क्रिया रेखा एक्स अक्ष से थीटा कोण बनाती है, तो अपने क्या टेन थीटा का मान निकालेंगे, R Y upon R X root three upon three यानी one upon root three theta का मान आपको मिल जाएगा। परिणामी बल की क्रिया रेखा का समीकरण X R Y minus Y R X is equal to G यानी root three X minus three Y is equal to क्या आएगा, माइनस थ्री ए आएगा, ये अपने क्रिया रेखा का। अब मूल बिंदु से दूरी, मूल बिंदु से दूरी क्या होती है, जी अपॉन आर, ये मूल बिंदु से दूरी अपन ने निकाल दी रूट थ्री अपॉन ए। यहाँ परिणामी बल की क्रिया रेखा ए बी तथा ए एफ के मध्य बिंदुओं से गुजरती है। ये मैंने अभी आपको बताया कि आप परिणामी बल की क्रिया रेखा को क्या है डायग्राम में आपने दिखा रखा है कि यहाँ से ये पास आउट होती है, मूल बिंदु से इसकी क्या है डिस्टेंस अपने को फाइंड आउट कर लेनी है, वो डिस्टेंस अपने क्या है यहाँ पे फाइंड आउट कर ली। तो डिस्टेंस हमारे पास परिणामी बल की क्रिया रेखा की डिस्टेंस देखिएगा क्या आई हमारे पास, ये आई root three upon A two. इस तरह से अपने को ये डिस्टेंस यहाँ पे प्राप्त हो जाती है, ये डिस्टेंस अपने फाइंड आउट कर लेंगे। तो इस तरह से अपने कोई भी क्वेश्चन जो है ना बड़ी आसानी से इसके क्वेश्चन क्या है अपने सोल्व कर सकते हैं। ठीक है, कुछ और क्वेश्चन अपने करेंगे इसके। ठीक है, अच्छे एग्जाम्पल्स हैं, समझ आ रहे हैं आपको, आशा है कि आपको अच्छा लग रहा होगा, बिल्कुल चीज़ें क्लियर हो रही होंगी साथ के साथ। बस एग्जाम्पल्स आप पे फोकस कीजिए, एग्जाम्पल्स आप सोल्व कर लीजिए, टाइम आपके पास कम है थोड़ा सा, अकॉर्डिंग आप जाइए, एग्जाम्पल्स को आप सोल्व करिए। ठीक है, अच्छे से आप क्या है प्रत्येक क्वेश्चन को समझ के कि हाँ इस तरह से इसका एंगल अपने को फाइंड आउट करना है, फिर अपने को आर एक्स निकालना है, आर वाई निकालना है, प्रोसीजर सबका सेम है। क्वेश्चन में थोड़ी सी लैंग्वेज वगैरह थोड़ा सा आपको चेंजेस करने हैं, बट सेम चीज़ें सब जगह पे आपको शो करनी है। <clears throat> अभी आप जाइएगा नहीं, यहीं रहिएगा, ठीक है। आपको जल्दी ही अगला वीडियो भी अपने करेंगे, बस दो मिनट के ब्रेक के बाद, पाँच मिनट का ब्रेक, और उसके बाद आपको अगला वीडियो प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, इसी को कंटिन्यू रखेंगे आगे और क्वेश्चन।